नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं इस दुर्रानी आज हम बनाना सीखेंगे कोर्मा कोर्मा बनाने के लिए हमें जिन अजज़ा की ज़रूरत है उन में शामिल है चिकन आधा किलो, तेल एक कप, दही एक पाव, प्यास बारी कटी हुई देर पाव, पिसा हुआ खोपरा वन टेबल स्पून, छिले हुए बदाम वन टेबल स्पून, धार चिनी के टुकड़े दो अदद, पाली मेर्स आठ अदद, लॉंग चार अदद, छोटी लाइची दो अदद, जीरा वन टेबल स्पून, तेश पत्ता एक अदद, लैसर अद्रक का पेस्ट वन टेबल स्पून, पिसा हुआ गर्मसाला वन टी स्पून, हल्दी हाफ टी स्पून, पिसी लाल मिर्च वन टेबल स्पून, पिसा धनिया त्री टेबल स्पून, नमक वन टेबल स्पून जायफल जावित्री पौडर एक चुटकी केवड़ा वन टेबल स्पून पानी हजब जरूरत तरकीव सबसे पहले ऑईल गरम कर लें और इसमें प्यास डाल कर ब्राउन करके से निकाल लें फिर इसमें पूरा साबुत गरमसाला डाल के इसे एक मिनट के लिए करकडा लें अब इसमें लेसन अद्रक का पेस्ट डाल कर इसे सौते करें और फिर इसमें चिकन डाल के पांच मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लें अब तमाम पिसव हुऊ मसाला हाफ कप पानी के साथ चिकन में ढल दें और इसे पकने के लिये रख दें अब इतनी देर में दही में प्यास और बदाम डाल कर इसे मोटा मोटा ग्लिंडर कर लें जब चिकन का पानी खुश्क हो जाए तो इसमें दही वाला बैटर डाल दें और साथ ही इसमें पिसा हुआ कोपरा और केवरा डाल कर इसे 10 मिनट के लिए दम पे रख दें आपका मदेदार सा कोर्मा तैयार है ये थी हमारी आज की रेसिपी अगली रेसिपी में फिर मुलकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज झाल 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 झाल